Hello friends, welcome to my channel pure food station. तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी पालक और मटर के hare bhare रोल, और ये बिल्कुल अलग तरीके से मैंने बनाए हैं। आई होप आपको ज़रूर पसंद आएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और बनाते हैं hare bhare रोल। तो रोल बनाने के लिए हमें चाहिए करीब आधी गड्डी हमने पालक लिया है और हमने इसको दो तीन बार अच्छे से धो लिया है और हमने एक बड़ा बाउल मटर का लिया है। यहाँ मैंने एकदम ताज़े मटर लिए हैं। और देखिए अब थोड़े से मटर हम एक मिक्सर ग्राइंडर में डाल लेंगे, थोड़े से डालने हैं और बाकी के हमें बॉईल करने हैं। ये बचे हुए मटर हम बॉईल करेंगे। अब जो पालक है उसको हम मोटा मोटा मिक्सर ग्राइंडर में हम काट लेंगे। मोटा मोटा काटना है क्योंकि हमें इसको पीसना है और इसकी एक प्यूरी बनानी है। और आधी कप इसमें हम पानी डाल देंगे और इसमें ढक्कन लगाएंगे। अब देखिए ये हमारी प्यूरी बनके एकदम तैयार है। ये इस तरह की बनेगी। अब रोल बनाने के लिए हमें आटा गूंदना है। एक कटोरी हम गेहूं का आटा लेंगे। आप चाहे तो मैदा भी ले सकते हैं, क्योंकि हम हेल्दी रोल बना रहे हैं इसलिए हम गेहूं का आटा लेंगे। अब थोड़ा सा इसमें हम नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार, थोड़ी सी मिर्ची डालेंगे और आधी चम्मच हम इसमें अजवाइन डालेंगे। अजवाइन को थोड़ा हम क्रश कर लेंगे और तीन से चार चम्मच हम इसमें ऑयल डालेंगे। अब इनको हम सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करना है। उसके बाद जो हमने प्यूरी बनाई थी वो थोड़ी थोड़ी करके इसमें डालनी है। सारी प्यूरी एक साथ नहीं डालनी है, सिर्फ थोड़ी थोड़ी करके ही डालेंगे। और हमें इसे अच्छे से आटा गूंदना है। आटा जैसे हम नॉर्मल रोटी का गूंदते हैं वैसे ही गूंदना है। और ये देखिए आटा हमारा गूंद के तैयार हो गया है। अब इसमें एक चम्मच ऑयल डालकर हम इसको रेस्ट के लिए रख देंगे। आटे को हम आधे घंटे के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे। और ये देखिए जो हमारी बाकी बची हुई मटर थी उसको भी हमने बॉईल कर लिया है और ये अच्छे से बॉईल हो गई है। अब एक पैन लेंगे, उसमें थोड़ा ऑयल डालेंगे, आधी चम्मच इसमें जीरा डालना है। जीरा डालने के बाद इसमें लहसुन डालेंगे। लहसुन को अच्छे से फ्राई करेंगे, ब्राउन कलर का हो जाए फिर इसमें हम प्याज डाल देंगे। प्याज को हमें अच्छे से फ्राई करना है। प्याज अब ब्राउन कलर की हो जाएगी तब इसमें मसाले ऐड करेंगे। आधी चम्मच इसमें नमक डालेंगे, आधी चम्मच हमें धनिया पाउडर डालना है, थोड़ी सी हमें लाल मिर्ची पाउडर डालना है। अब इनको अच्छे से हमें मिक्स करना है और अच्छे से भूनना है। जब मसाला अच्छे से भुन जाए उसके बाद हमें बॉईल किए हुए मटर डालने हैं और इनको भी मसाले के साथ अच्छे से भूनना है। ये हमने स्टफिंग तैयार की है और ये स्टफिंग हमें अच्छे से बनानी है। और ये देखिए ये मटर हमारे भुन के एकदम से रेडी है। अब इनको हम निकाल लेंगे और ठंडा करेंगे। और आटे को भी आधा घंटा हो गया है। अब आटे को हम अच्छे से फिर से गूंद लेंगे। गूंदने से ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा और जो इसका रोल है बहुत अच्छा बनेगा। और देखिए आटा हमारा गूंद गया है। अब हम थोड़ा सा आटा लेंगे, उसकी लोई बनाएंगे। जितनी हम रोटी की लोई बनाते हैं उतने ही हमें लोई बनानी है। रोटी को हमें ज़्यादा मोटा नहीं बनाना है, हमें इसे पतला ही बेलना है।
देखिए अब इसको बेलेंगे। इसको गोल बनाने की इतनी ज़रूरत नहीं है, हम इसको थोड़ा लंबा लंबा ही इसको बेलेंगे। ये देखिए इस तरह से हमें लंबा बेलना है। अब बेलने के बाद हमें एक पैन का ढक्कन लेना है। आप चाहे तो कोई भी गोल चीज़ ले सकते हैं और इससे हमें आधी रोटी में ये होल्स करने हैं। देखिए इस तरह से हमें ये होल्स करने हैं और साइड में एक एक इंच की जगह छोड़नी है ताकि हमें जो चिपकाने में कोई दिक्कत ना आए। और ये देखिए करीब आधी रोटी में हमने ये होल्स बना लिए हैं। अब आधी रोटी में हमें स्टफिंग करनी है। देखिए हमने दो चम्मच मटर का ये मसाला लिया है। ये देखिए इसको अच्छे से सेट कर लेंगे। और देखिए चारों तरफ जो जगह छोड़ी है उस सिरे को हमें पकड़ना है और इसको हम इस तरह से फोल्ड कर देंगे। ये देखिए इस तरह से हमें फोल्ड करना है और देखिए इस तरह से फोल्ड करके हम इसे अच्छे से चिपका देंगे। ये देखिए इस तरह से हम चिपकाना है और ये अच्छे से चिपक गया है। अब हमें दूसरी साइड ये उठा के उसके ऊपर हमें लगानी है। होल्स के बीच में जो आटा है उसको हम निकाल देंगे। ये देखिए हम इस तरह से इसको निकाल देंगे और एक ये जालीदार हमारा रोल तैयार है। और देखिए दूसरी साइड से हम इसको अच्छे से चिपका देंगे। होल्स के बीच में जो भी आटा बच गया है उसको हम निकाल देंगे। और ये देखिए इस तरह से हमें सारे होल्स के बीच में से आटा निकालना है। और ये देखिए एक हमारा रोल बनके तैयार है। और रोल के जो किनारे हैं उनको भी हम इस तरह से फोर्क की हेल्प से चिपका देंगे और ये एक अच्छा सा डिज़ाइन बन जाएगा। और पीछे की साइड से भी हम इसको अच्छे से चिपका देंगे। ये देखिए इस तरह से हमें ये अच्छे से चिपकाना है। और ये देखिए ये एक हमारा हरा भरा रोल तैयार है। ऐसे ही हम दूसरा रोल बना लेंगे। और इस तरह से एक हमारा नया डिज़ाइन वाला रोल बनके तैयार है। ऐसे ही हम दूसरा रोल बना लेंगे। लोई लेंगे, उसको लंबा लंबा हम बेल लेंगे। ये देखिए लंबा लंबा हमने बेल लिया है। अब आधी साइड हम इसमें होल्स कर लेंगे। ये देखिए आधी रोटी में हमने होल्स कर लिए हैं। अब स्टफिंग करेंगे। दो चम्मच हमने मिक्सचर लिया है, उसको अच्छे से फिल कर लिया है और इसको फोल्ड कर लेंगे और अच्छे से हम इसको साइड से इसको चिपका देंगे। चिपकाने के बाद दूसरे साइड से हम इसको उठाएंगे और इस तरह से हमें इसके ऊपर रखना है। जो बीच में जो आटा रह गया है होल्स के बीच में उसको हम निकाल देंगे और साइड से फोर्क की हेल्प से हम इसको बंद कर देंगे। और इस तरह से हमारा दूसरा रोल भी तैयार है। ऐसे ही हम अपने सारे रोल रेडी कर लेंगे। ये देखिए अब हम एक कढ़ाई लेंगे, उसमें ऑयल डालेंगे, ऑयल को हम गर्म होने देंगे। उसके बाद हमें ये रोल इसमें डालने हैं और लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसको कुक करेंगे, क्योंकि इसकी में डबल लेयर लगी हुई है तो हमें इसलिए लो टू मीडियम फ्लेम पर इसको कुक करना है। मीडियम फ्लेम पर बिल्कुल नहीं करना है, नहीं तो ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे।
और ये देखिए, एक डेढ़ मिनट के बाद हम इसको पलट देंगे और एक साइड से ये अच्छे से कुक हो गया है और इसमें डार्क ब्राउन कलर आ गया है। ऐसे ही हम सारे रोल्स को पलट देंगे। और ये देखिए, एक साइड से ये अच्छे से कुक हो गए हैं और एक डेढ़ मिनट के बाद हम इसको फिर से पलट देंगे। ऐसे ही जब तक इनका डार्क कलर ना जाए, ऐसे ही दो तीन बार हम पलटते रहेंगे। ये देखिए, ये अच्छे से कुक हो गया है। अब इनको हम बाहर निकाल लेंगे और हमारे ये रोल एकदम रेडी है और ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी है। अब इनको सर्व कर लेंगे। यह हमने केचप ली है। आप चाहे तो चाय के साथ भी इनको खा सकते हैं और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और ये एकदम अलग हटके नाश्ता बनके तैयार है। तो आप भी घर में एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और बच्चों को तो बहुत ज़्यादा पसंद आएगा क्योंकि एकदम अलग तरह का नाश्ता है। और ये कट करके देखिए एकदम क्रिस्पी बने हैं और अंदर से स्टफिंग देखिए एकदम हरी भरी हमारी स्टफिंग बनी है। तो आप भी घर में एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.